HP LaserJet प्रबंधित E7 printer plus six G W four nine A LaserJet inner finisher plus LaserJet second exit accessory Y one G two three A unboxing और सेटअप। यह वीडियो दिखाया गया कि HP LaserJet inner finisher और सेकंड एग्जिट एक्सेसरी को कैसे अनबॉक्स और HP LaserJet प्रबंधित प्रिंटर पर सेटअप कैसे करें। टेप को काटकर और बॉक्स खोलकर शुरू करें। स्टायरोफोम और एक्सेसरीज निकालें। फिनिशर को बॉक्स से बाहर निकालें और इसे समतल सतह पर रख दें। फिर आउटपुट ट्रे को बॉक्स से निकालकर एक तरफ़ रख दें। प्लास्टिक बैग को फिनिशर के नीचे धकेलें। फिर फिनिशर को बैग से बाहर निकालें। नीले टेप और रक्षात्मक फोम शीट को निकालें। फिनिशर के बाहर से बाकी नीली टेप को निकालें। ऊपर का कवर खोलें। आउटपुट ट्रे क्षेत्र से नीला टेप निकालें। फिर केबल को कसने वाले नीले टेप को निकालें। ऊपर का कवर बंद करें। साइड का दरवाज़ा खोलें। स्टेपलर से नीला टेप और फोम निकालें। साइड का दरवाज़ा बंद कर दें। अब आप प्रिंटर को फिनिशर इंस्टॉलेशन के लिए तैयार कर सकते हैं। प्रिंटर को बंद करने के लिए पावर बटन दबाएँ। फिर वॉल आउटलेट से पावर कॉर्ड को अनप्लग करें और कोई भी केबल लगी हो तो उसे निकाल दें। साइड के पावर कवर से दो स्क्रू निकालें, फिर कवर निकालें। ऊपरी आउटपुट ट्रे कवर को सुरक्षित करने वाले स्क्रू को निकालें। ऊपरी आउटपुट ट्रे कवर को निकालें। पेपर सेटलिंग गाइड ब्रैकेट और इसे कसने वाले टैब को ढूंढें। इसे निकालने के लिए ब्रैकेट को प्रिंटर के सामने की ओर स्लाइड करें। बिन फुल एक्टिवेटर को ढूंढें। बिन फुल एक्टिवेटर को उठाएँ और इसे प्रिंटर के अंदर की ओर तब तक धकेलें जब तक कि यह सीधे खड़े होने की स्थिति में न आ जाए। इसे उसके स्थान पर खिसकाने के लिए थोड़ा ज़ोर लगाना पड़ सकता है। दो स्क्रू कैप और स्क्रू निकालें जो आउटपुट ट्रे को कसते हैं। आउटपुट ट्रे कवर निकालें।
आउटपुट ट्रे को निकालने के लिए उसे ऊपर उठाएँ और बाहर खींचें। अब आप अनबॉक्स कर सकते हैं और इंस्टॉलेशन के लिए सेकेंड एग्जिट तैयार कर सकते हैं। बॉक्स खोलें और इंस्टॉलेशन गाइड को निकालें। फिर बॉक्स से सेकंड एग्जिट को निकालें। फोम और कैप निकालें। प्लास्टिक बैग निकालें। नीले टेप और माउंटिंग स्क्रू वाले छोटे बैग को निकालें। बचे हुए नीले टेप को निकालें। अब आप प्रिंटर को दूसरे एग्जिट इंस्टॉलेशन के लिए तैयार कर सकते हैं। दायां दरवाज़ा खोलें। सामने की तरफ़ के कवर से दो स्क्रू निकालें। इससे दाईं ओर के कवर को हटाना आसान हो जाएगा। दाईं ओर के कवर को कसने वाले चार स्क्रू निकालें। दाईं ओर के कवर को निकालें। प्रिंटर में दूसरा एग्जिट डालें। ढांचे के छेद और सेकंड एग्जिट के किनारे के स्क्रू के छेद को सीध में लाना सुनिश्चित करें। सेकंड एग्जिट से प्रिंटर को कसने के लिए उसके साथ आए दोनों स्क्रू का उपयोग करें। कनेक्टर में दूसरे एग्जिट वाले दो केबल डालें। दाईं ओर के कवर को वापस लगाएँ और इसे उसके स्थान पर खिसकाने के लिए दबाएँ। चार स्क्रू वापस लगाएँ जो दाईं ओर के कवर को कसते हैं। सामने की तरफ़ के कवर को कसने वाले दो स्क्रू वापस लगाएँ। दायां दरवाज़ा बंद करें। साइड पावर कवर को वापस लगाएँ, फिर इसे कसने वाले दो स्क्रू वापस लगाएँ। इसके बाद स्लाइड रेल ढूंढें। मेटल गतिरोध पर दाईं स्लाइड रेल को सीध में लाएँ और उसे उसकी जगह पर नीचे करें। स्लाइड रेल को कसने वाले तीन स्क्रू लगाएँ। बाईं स्लाइड रेल को मेटल स्टैंड ऑफ़ पर रखें और उसे उसके जगह पर नीचे करें। स्लाइड रेल को कसने वाले तीन स्क्रू लगाएँ। स्लाइड रेल को प्रिंटर की ओर धकेलें। कनेक्टर के ऊपर लगे कवर लेबल को निकालें। फिनिशर के नीचे गाइड ढूंढें। गाइड को प्रिंटर पर स्लाइड रेल के साथ इनर फ़िनिशर के तले की सीध में लाएँ। फिनिशर को प्रिंटर की ओर धकेलें।
साइड का दरवाज़ा खोलें। रिलीज़ लीवर को पीछे खींचें और सुनिश्चित करें कि फिनिशर ठीक से फिट हो गया है। शिपिंग स्क्रू निकालें। फिर स्टेपलर से सावधानी लेबल निकाल दें। साइड का दरवाज़ा बंद कर दें। आउटपुट डैम्पनर को रास्ते से हटाने के लिए उन्हें उठाएँ और पकड़ें। आउटपुट ट्रे के टैब्स को फिनिशर के स्लॉट में डालें और उसे उसकी जगह पर नीचे करें। आउटपुट ट्रे को फिनिशर पर कसने के लिए चार स्क्रू लगाएँ। कनेक्टर में केबल डालें। पावर कॉर्ड का प्लग दीवार के आउटलेट में लगाएँ। आंतरिक फिनिशर और प्रिंटर अब उपयोग के लिए तैयार हैं। अन्य भाषाओं में HP वीडियो ढूँढने के लिए यूट्यूब में प्लेलिस्ट टैब पर क्लिक करें और ऑफिशियल HP सपोर्ट से जुड़े वीडियो ढूँढने के लिए हमारा चैनल देखें।